तो चलो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन को देखो। ये जनरली बच्चे डाउट में लेके आते हैं। इसमें क्या है, थोड़ा सा देखो ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। I hope कि मैं तुमको बेहतर तरीके से समझा पाऊँगा, क्योंकि आ, कोई भी इसको ढंग से समझा नहीं पाता यार। आप इस वीडियो को देख रहे हो तो आप बहुत परेशान हुए होगे, तो obviously I will solve your problem. ये कहता है कि ये table with smooth horizontal surface, table का जो हॉरिजॉन्टल सरफेस है वो स्मूथ है, एक कैबिन में फिक्स है जो एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से रोटेट कर रहा है in a circular path of radius R. ठीक है, तो जो table है वो आर रेडियस के सर्कुलर पाथ में ओमेगा से अपनी एक्सिस पर घूम रहा है, वर्टिकल एक्सिस पे, और table का सरफेस स्मूथ है। अब कहता है कि जो एल है, ठीक है, there is a groove of length A B L. ठीक है, यहाँ पर एक ग्रूव है, ये जो पॉइंट है ध्यान देना, ये जो पॉइंट है this point is A और this point is B, तो ये जो लेंथ है ग्रूव की वो एक्चुअली एल है। The groove is of length L, ये जो ग्रूव है ए बी, इस ग्रूव की लेंथ एल है। ठीक है, ये थीटा डिग्री पर है, तो ये यहाँ से एक पार्टिकल यहाँ पर रखा हुआ है, ये ए है और ये बी है। ध्यान रखना, made on the surface of the table, ध्यान रखना ये पॉइंट सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट है। ग्रूव कहाँ, made on the surface of the table, मतलब ये जो ग्रूव है, ये ग्रूव ये groove in the plane of in the plane of table है, table के प्लेन में है, table के प्लेन से बाहर नहीं है, table के प्लेन के परपेंडिकुलर नहीं है। और ये जो थीटा है वो ग्रूव, ये ग्रूव ये वाला जो एंगल है वो थीटा है। ग्रूव ऐसे नहीं है, ऐसे ऐसे नहीं है हवा में कि table से थीटा डिग्री पर है। ग्रूव ये वाला जो ग्रूव है वो table में ही बनाया गया, ऐसे table में ही बनाया गया भाई। तो ये आपको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसमें क्या होता है कि बच्चों को बहुत ज़्यादा दिक्कत आता है कि सर table कहाँ, मतलब कैसे हो गया, तो इस चीज़ को हमें ढंग से समझना है। तो जो ग्रूव है वो ऑब्वियसली table में ही है और ये एंगल कुछ थीटा है, और जो ये एल है और रेडियस, सर्कुलर पाथ की रेडियस, ये यहाँ से जो रेडियस are बनेगा वो बहुत ही, ये जो सर्कल है यहाँ से जो रेडियस are है, this is radius R, तो रेडियस are के कंपेयर में एल बहुत ही छोटा है ये। तो ये भी एक अजम्पशन दिया हुआ है, ये अज्यूम करके चलना है, आखिर ऐसा क्या बात है कि ऐसा दिया हुआ है। तो चलो देखते हैं। तो सबसे पहले अगर ये ओमेगा से घूम रहा है तो सबसे पहले इस ग्रूव पे, इस पार्टिकल पे फोर्स देखो। देखो सबसे पहले जो फोर्स लगेगा इस ग्रुप पे, इस पार्टिकल, ग्रुप नहीं पार्टिकल पे, तो वो तो सेंट्रीपिटल फोर्स नहीं, मैं इसी के फ्रेम से सॉल्व कर रहा हूँ।
Table के फ्रेम से सॉल्व कर रहा हूँ। तो सबसे पहले सेंटर से अपोजिट, सेंटर से दूर एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स काम करेगा जिसकी वैल्यू होगी एम आर ओमेगा स्क्वायर होती है। लेकिन आर यहाँ पर क्या लें हम, ठीक है, कभी पार्टिकल देख रहे हो, कभी भी अगर पार्टिकल यहाँ है, यहाँ है, यहाँ है, यहाँ भी हो सकता है, तो ये वाली जो डिस्टेंस एक्स है, ठीक है ना, तो जब इसमें रेडियस ये वाला जोड़ोगे रेडियस are, तो ये बनेगा आर, जो रेडियस बनेगा वो बनेगा आर प्लस एक्स, ठीक है, आर प्लस एक्स। और जो एक्स है वो काफ़ी छोटा होगा, आर बहुत ज़्यादा बड़ा है एल से, तो ये जो आर है और वो आ, आर के इक्वल होगा भाई, किसके इक्वल होगा, क्योंकि एक्स बहुत ही छोटा है तो जो रेडियस है वो आर के इक्वल होगा। I hope कि एजम्पशन आपको क्लियर हो गया होगा। तो अगर मैं इसको सॉल्व करना, देखो क्वेश्चन बहुत बड़ा नहीं है लेकिन इसको क्वेश्चन को समझना डिफिकल्ट है, तो we need to understand question अच्छे तरीके से समझना ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे पहले अगर पार्टिकल मान लो यहाँ पर है, कहीं पर भी है, मान लिया मैं यहाँ पर है, तो सेंटर से दूर थीटा डिग्री पर, सेंटर से दूर थीटा डिग्री पे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा जिसकी वैल्यू होगी एम कैपिटल आर ओमेगा का स्क्वायर। ये बात सबको समझ में आना चाहिए भाई। ये ये जो है वो लेंथ are है, ठीक है ना, ये ज़्यादा बहुत छोटा है। चलो, तो इसके अब ये जो है पार्टिकल ए बी, ये पार्टिकल ऐसे जाएगा, ए पॉइंट ए है, ए पॉइंट बी है, तो ये पार्टिकल ऐसे जाएगा यार, ऐसे इधर निकल जाएगा इससे। तो अगर ये थीटा है तो इसका एक कंपोनेंट इधर जाएगा जो होगा M R omega square cos theta, और एक कंपोनेंट इधर आएगा जो होगा M R omega square sine theta. तो ये दोनों फोर्स कर क्या रहे हैं भाई, तो ये जो फोर्स बाहर आ रहा है सेंट्रीफ्यूगल का एक कंपोनेंट, ये बाहर वाले सरफेस को पुश कर रहा होगा, ये रिजिड है, मूव नहीं कर रहा भाई, तो मूव नहीं कर रहा है, तो ये इधर की डायरेक्शन में जो फोर्स आ रहा है वो वॉल को पुश कर रहा होगा, दबा रहा होगा, तो बदले में नॉर्मल इधर की डायरेक्शन में आएगा, वो आ जाएगा एन वन। तो एन वन बैलेंस कर लेगा किसको, सेंट्रीफ्यूगल के एक कंपोनेंट को, M R omega square sine theta. I hope कि आपको मजा आ गया होगा ये। और M R omega cos square theta, इसको बैलेंस करने वाला कोई नहीं है, स्मूथ है, तो ये यही इस पाइप में पार्टिकल को ऐसे एक्सेलरेट करा देगा। इस पाइप में जो पार्टिकल है, यहाँ पर जो पार्टिकल है ये ऐसे एक्सेलरेट हो जाएगा, कितने से, फोर्स अपान मास। तो फोर्स कितना लग रहा है इधर, M R omega square cos theta upon mass, ठीक है ना। तो इतने इतने एक्सेलरेशन से एक्सेलरेट हो जाएगा, तो एक्सेलरेशन ए की वैल्यू बनेगी R omega square cos theta, और ये ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट कांस्टेंट एक्सेलरेशन होगा।
ठीक है, ये कांस्टेंट एक्सेलरेशन जनरेट करेगा। तो ये बात आपको समझ में आ गया होगा। तो अगर एक कांस्टेंट एक्सेलरेशन है प्यारे बच्चों, तो देखो अब मैं देखता हूँ कि ऐसा क्या बात है कि और भी फोर्सेज लग रहे हैं। बताओ भाई, सोचो थोड़ा भाई, और भी फोर्स लग रहे हैं। ये एक जो एम जी है वो table के नीचे जाएगी, जो एम जी है वो इधर जा रहेगी, और इसकी वजह से जो नॉर्मल आएगा वो ऊपर आएगा एन, तो एन तो बैलेंस कर लेगा वेट एम जी को, ठीक है ना, ये दूसरा इक्वेशन। और जो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, ठीक है ना, जिसकी वजह से मूव कर रहा है वो है R omega square cos theta. बस, तो ये कांस्टेंट है, तो इक्वेशन ऑफ मोशन लगा दो। ए से बी तक जाने में, ए से बी तक जाने में ये लेंथ कवर करने में कितना टाइम लगेगा, तो time S is equal to U T plus half A T square, ठीक है ना। तो अगर इतना है तो बेसिकली देखो लेंथ एल है और इनिशियली जीरो था, तो हाफ एक्सलेशन की वैल्यू कितनी आ जाएगी बोलो, तो एक्सलेशन की वैल्यू आ जाएगी R omega square cos theta और मल्टीप्लाइड बाई टाइम लगा होगा टी स्क्वायर, तो टी की वैल्यू आ जाएगी two L upon two L is equal to R omega square cos theta. तो I hope कि आपके सारे डाउट इसमें क्लियर हो गए होंगे और आप बहुत परेशान रहोगे। तो आप एक लाइक और एक सब्सक्राइब तो बनता है। और ये मेरा वीडियो सबसे बेस्ट वीडियो है क्योंकि मैं थ्री डी इमेज लेके आपको समझाया हूँ। तो आपके प्यार और सपोर्ट की हमें ज़रूरत है। Thanks for watching. अपना बहुत ख्याल रखो, मोटिवेटेड रहो प्यारे बच्चों।